Hello everyone, welcome back to my channel. आज की वीडियो में मैं कोई प्रोडक्ट का रिव्यू नहीं करने वाली हूँ। आज मैं आप लोगों के साथ एक सिंपल सा makeup लुक क्रिएट करने वाली हूँ, जो कि मैंने अभी रिसेंटली कुछ प्रोडक्ट्स परचेज किए हैं, उनको यूज़ कर कर करने वाली हूँ। तो एक टाइप का ट्राई और टेस्ट भी हो जाएगा और एक makeup लुक भी क्रिएट हो जाएगा और एक चिट चैट भी हो जाएगा आप लोगों के साथ। तो अगर आपको इस टाइप के वीडियोस देखने में इंटरेस्ट है तो मेरे इस वीडियो को आप एंड तक देखिए। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं आ, मेरा जो makeup लुक है वो। तो गाइज़, वैसे तो मैं कोई makeup आर्टिस्ट नहीं हूँ या मुझे makeup करना कुछ इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, लेकिन मुझे इतना पता है कि makeup करने से पहले हमें हमारा skincare अच्छे से करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मैंने सीटाफिल के क्लेंजर से फेस वॉश कर लिया है और आयुगा के टोनर से टोनिंग कर लिया है। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ sebamed का मॉइस्चराइजिंग जेल, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है और makeup के नीचे काफ़ी अच्छा जाता है। अब मैं अपने लिप्स को प्राइम कर लूँगी Dot and की के ग्लॉस बॉस लिप बाम के साथ, क्योंकि ये विटामिन ई की गुडनेस के साथ आता है और हमारे लिप्स को जो है एस पी एफ थर्टी का सन प्रोटेक्शन भी देता है, तो ये बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। और यहाँ पर अब मैं अपना प्राइमर लगाऊंगी। प्राइमर के लिए मैं ले रही हूँ NyBae का प्रो प्राइमर और ये एक ऑरेंज करेक्टिंग प्राइमर है जो कि हमारे जो डार्क स्पॉट्स है उसको करेक्ट भी करेगा। तो यहाँ पर मैं देखूंगी कि किस तरीके से ये प्राइम भी करता है और करेक्ट भी करता है। जैसे कि आप देख सकते हो कि मुझे थोड़ी सी डार्क डार्क सर्कल्स की प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर मैं अच्छे से इसे ब्लेंड कर लूँगी। वैसे तो ये अच्छा सा एक ब्लर ब्लर टाइप का प्राइमिंग इफेक्ट दे रहा था और मुझे लग रहा था कि ये कुछ हद तक जो है मेरे जो डार्क सर्कल्स है उसको कैंसिल आउट भी कर रहा है। लेकिन आगे हम देखेंगे फाउंडेशन लगाने के बाद कि इसने किस तरीके का रिजल्ट दिया हुआ है मेरे makeup बेस के अंदर। और अब मैं अपने आईब्रोज़ को प्रिपेयर कर लूँगी। यहाँ पर मैं एक छोटी सी ट्रिक अप्लाई करती हूँ। मैं कोई जेल या पाउडर नहीं यूज़ कर करती हूँ। मैं इस तरीके की एक स्पूली जो ईजीली हमें कहीं पे भी कोई भी स्टोर पे अवेलेबल हो जाती है, इस पर मैं अपने जो आई शेडो पैलेट से जो हम मेरे ब्राउज़ का मैचिंग पाउडर है उसको लेकर मैं इस तरीके से अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लेती हूँ, क्योंकि क्योंकि मुझे काफ़ी ज़्यादा ड्रामेटिक आई आईब्रोज़ पसंद नहीं है। यहाँ पर फाउंडेशन के लिए मैं ले रही हूँ Mamaearth का vitamin C glow serum foundation. ये जो फाउंडेशन है वो मेरा करंट फेवरेट फाउंडेशन है, क्योंकि ये विटामिन सी की और टर्मरिक की गुडनेस के साथ आता है। और जैसे कि आप सबको पता है कि विटामिन सी जो होता है वो हमारी स्किन को ब्राइटन करने में और टर्मरिक एंटीऑक्सीडेंट प्रोटेक्शन देता है हमारी स्किन को। ये Mamaearth का ये जो फाउंडेशन है वो ट्वेल्व आवर्स तक लॉन्ग लास्टिंग है। तो हम देखेंगे कि किस तरीके से ब्लेंड होता है। और ये मैं इसे दूसरी या तीसरी बार यूज़ कर रही हूँ और ये मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। इससे पहले मैं मेबलिन फिटमी का फाउंडेशन यूज़ करती थी और अब मैं अब ये मेरा फेवरेट फाउंडेशन बन चुका है, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट और बहुत ही अच्छा इसका कवरेज है। जैसे कि आप देख सकते हो कि इसने एक बिल्कुल नेचुरल सा फिनिश दे दिया है मेरे फेस के ऊपर। और अब मैं अपनी डार्क स्पॉट को कंसील करने के लिए ले रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर और मेरा जो शेड है वो है ज़ीरो टू। इसे मैं अपनी अंडर आइज़ पर और अपनी आई लिड पर, अपने नोज़ बोन पर अप्लाई कर लूँगी और थोड़ा सा मैं चिक्स को भी कंसील कर लूँगी। और जैसे कि आप देख सकते हो कि मैं सारे ही क्रीम प्रोडक्ट्स अभी यूज़ कर रही हूँ, कोई भी पाउडर प्रोडक्ट मैं नहीं लगा रही हूँ। तो मैं NyBae का जो स्टिक कॉन्टोर स्टिक है वो अपने कॉन्टोरिंग के लिए यूज़ करूँगी। और यहाँ पर मैंने Insight Cosmetic का ब्यूटी ब्लेंडर लिया हुआ है, क्योंकि इसके भी मैंने काफ़ी सारे reviews देखे थे कि ये बहुत ही अच्छा एक हाई एंड ब्रांड ब्रांड के टाइप का जो है ब्लेंडिंग देता है। तो ये बिल्कुल ही सच बात है, मैं इसे इससे भी बहुत ज़्यादा ऑब्सेस्ड हूँ और मैं अपने कंसीलिंग वगैरह के लिए यही वाला जो है यूज़ करती हूँ। और यहाँ पर अभी मैं ले रही हूँ कंसीलिंग ब्रश, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ज़्यादा इफेक्ट चाहिए और क्योंकि मैं एक आई शेडो लगाने वाली हूँ तो उस वजह से मैं थोड़ा सा अच्छा कवरेज मिले इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये कंसीलिंग ब्रश। और अब मैं अपने अपने कॉन्टोर को भी ब्लेंड कर लूँगी एक ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से, ताकि मेरे जो फेस है उसको एक अच्छा सा वार्मथ मिल जाए। और अभी तक तो मेरा जो makeup है वो बहुत ठीक ठाक जा रहा है, जैसे कि आप देख सकते हो। आप बिल्कुल मुझे कमेंट कर कर बताना, क्योंकि मैं आ, जानना चाहती हूँ कि मैं अच्छा makeup करती हूँ या नहीं करती हूँ, ताकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही और वीडियोज़ लेकर आऊँ। और अब मैं ले रही हूँ NyBae का क्रीम ब्लश और मेरा जो शेड है वो है ज़ीरो टू चर्पी पीच। ये बहुत ही नेचुरल सा फिनिश देता है स्किन के ऊपर और अभी आप लोगों को देखने से ही पता लग रहा होगा कि ये कितना ज़्यादा सीमलेसली ब्लेंड हो गया है मेरे फाउंडेशन के साथ। बिल्कुल भी अलग अलग सा नहीं लगता है स्किन के ऊपर, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। अब मैं मेरे सारे ही क्रीम जो भी प्रोडक्ट्स हैं उनको सेट कर लूँगी NyBae के लूज़ पाउडर के साथ। यहाँ पर मैंने ज़्यादा NyBae के प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं क्योंकि NyBae के प्रोडक्ट्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल होते हैं और बहुत ही ज़्यादा अच्छे होते हैं, जिनकी चर्चा कोई ज़्यादा नहीं करता है। और अब मैं I look create कर लूँगी। I look के लिए जैसे कि आप देख सकते हो कि मैंने ली है ब्लू हेवन की आई शेडो स्टिक और यहाँ पर आपको एक मैट, एक साइड मैट मिल जाएगा और एक साइड मेटेलिक मिल जाएगा। इसको मैं लगा लूँगी अपने आउटर we में और एक stiff eye shadow blending brush की हेल्प से मैं इसे ब्लेंड कर लूँगी। और थोड़ा सा अब मैं यहाँ पर और कलर ऐड करूँगी ताकि जो है एक सीमलेस सीमलेस सा I look मेरा क्रिएट हो जाए। तो आ, वैसे तो मैं makeup ज़्यादा करना जानती नहीं हूँ, लेकिन जिस तरीके से मैंने ब्लेंड किया है मुझे तो अभी तक मेरा आई makeup लुक अच्छा लग रहा है। और अब मैं मेटेलिक वाला जो साइड है वो लेकर अपनी आईलिड पर लगा लूँगी और इसको कफ्स एंड लैशेज़ के ब्लेंडिंग ब्रश की हेल्प से मैं ब्लेंड कर लूँगी। और ये कफ्स एंड लैशेज़ का ब्लेंडिंग ब्रश भी मैंने purple डॉट कॉम से परचेज़ किया था और ये मुझे एक नॉर्मल ब्लेंडिंग ब्रश के जैसा ही लगता है।
और ब्लेंडिंग भी इसकी अच्छी है। और यहाँ पर फटाफट से मैंने अपना आई दूसरा भी I look create कर लिया था। अब मैं कलर्स क्वीन की आईलाइनर ले रही हूँ और मैं एक सिंपल सी आईलाइनर ड्रॉ कर लूँगी, क्योंकि मुझे अगेन अपनी आईज़ पर ज़्यादा ड्रामेटिक सी आईलाइनर सूट नहीं होती है, ऐसा मुझे लगता है। आप मुझे कमेंट कर कर बताना कि मुझे किस तरीके की आईलाइनर ड्रॉ करनी चाहिए। अब मैं इनसाइट का मस्कारा लूँगी और इसको मैं लगा लूँगी। ये भी काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, I think one fifty के अंडर मिल जाएगा और इसका जो रिज़ल्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे है। और यहाँ पर अब मैं ले रही हूँ NyBae का हाइलाइटर। ये अगेन एक लिक्विड हाइलाइटर है जो कि एक इस वैसे तो इसका नाम NyBae का स्ट्रोब क्रीम है, जिसको कि आप फाउंडेशन वगैरह में आ, मिला कर कर लगा सकते हो एक ड्यूई makeup लुक के लिए, लेकिन मैं इसे एक हाइलाइटर की तरह यूज़ करती हूँ। बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है और बहुत ही ज़्यादा सटल सा हाईलाइटिंग इफेक्ट देता है, जैसे कि आप देख सकते हो। तो यहाँ पर मेरा जो makeup लुक है वो ऑलमोस्ट डन हो गया। और लिपस्टिक के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ the natural wash brand का लिप एंड चिक टिंट। तो यहाँ पर मेरा एक, मैंने कोई प्लान नहीं किया था, लेकिन एक अच्छा सा पिंकी पिंकी सा makeup लुक हो गया है रेडी। और मुझे तो अच्छा ही लग रहा है, ठीक ठाक ही लग रहा है मेरा makeup लुक। आप लोग कमेंट कर कर ज़रूर बताना आपको ये makeup लुक कैसा लगा और इनमें यूज़ किए हुए किसी भी प्रोडक्ट की डिटेल चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो थम्स अप दे देना। Thank you.